नमस्कार दोस्तों ये सिस्व एजुकेशन में आपका स्वागत है दोस्तों आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने जा रहे हैं आदानी गुरुप के सेर में आज के दिन जो गिरावट आई उसके पीछे की क्या स्टोरी है तो सबसे पहले दोस्तों आपके सामने नाम दिख है सुचिता दलाल ये सुचिता दलाल को नए इसका कोश्चन अगर आपके सामने आ रहा है तो महीं बता देता हूँ नाइटीन नाइटीटू में जो हर्षद में ता स्काम हुआ था वो स्काम को वजगर करने वाली यही वेक्ति थी जिनका नाम सुचिता दलाल है ये टाइमस अप इंडिया में काम करती थी उस टाइम में और अगर आपको जानकारी नहीं है तो इसके ओपर गूगल करके दे एक ट्विट किया और ये ट्विट से यहाँ पे सुरुवात हुई है तो उन्हेंने एक बिनक किसी का नाम लेते हुए ये कहा है किसे भी के पास एक ट्रेकिंग है और एक रिसेंट जो अपरेटर है पास्ट में वो वापिस आया है और वो वन पर्टिकुलर ग्रूप का प् है तो ये ट्विट आप देख सकते हैं तो यहाँ पर कोई चेंज नहीं हुआ है ऐसा उनका कहना है जो पहले हो रहा था अभी भी वैसे ही हो रहा है तो उनका बिना किसी कंपनी के ब्लेम किये बगर नाम लिए बगर यहाँ पर सब कुछ आ गया है तो उसके बाद आज के द दिन का क्लोज देखेंगे आप तो कल के दिन का क्लोज था सोला सु रुपे और आज के दिन का लो था बारा सु रुपे यानि थर्टी फाइप पर्शिंट के असपसों की गिरावत फाइनली यह पलोजेंग में वापिस रिकॉर्यू के फंद्रा है 15 15 क्लोजिंग में यहां पर आदानी पोर्ट देखेंगे तो आदानी पोर्ट भी 762 के उपर क्लोज हुआ है और इसका जो लो बना था 681 का और इसका प्रिवेस क्लोज था 889 तो कापी बड़ी गिरावट आई थी वहां से कापी बड़ा रिकावरी हुआ है उसके बाद आद अब देखेंगे अ आदानी पावर यह फ्लैड 5% लोर सर्किट के साथ बंद रहा है आदानी टोटल ग्रैस यह भी फ्लैड 5% लोर सर्किट के साथ बंद हुआ है और आदानी ग्रीन एक ऐसा शेर रहा है यह गिरावट के बार लोर सर्किट लगने के बार वापिस से रिकावर होके ग्रीन में है और ये 1226 के ऊपर क्लोज हुआ है तो यह हो गया शेर्स के बरे में अब हम उस न्यूज के बरे में चाच्चा करेंगे दूस्तों जो न्यूज मीडिया में आई है दूसतों तो उसके उपर जाते हैं तो यह देख सकते हैं यहाँ पर न्यूज जो आई थी आदानी शेयर लोवर प्रीजब सब में हुआ था और इसमें बेसिकली जो तीन बड़े इन्वेस्टर प्वारेन इन्वेस्टर है उनका आकाउन इनेजडेयल दोरा प्रीज करने की नहीं हो जाई थी दोस्तों तो यहाँ पर बेसिकली बहुत सारे चीजें आपके सामने आती हैं और उसके पूरा वीडियो को एंट तक दिखिए अगर वीडियो को चानल को अब सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जोरू कीजे दोस्तों अब आपके सामने वो नियूज आए आज के दिन एनेजडियल ने आचानक एक एक्षन ले लिया आधानी गुरूप के तीन फोरेंड इंवेश्टर कंपनी के आकौन को प्रीज कर दिया ये तीन कंपनी के तीन फोरेंड कंपनी का नाम आप देखेंगे तो नाम है अलबुल इंवेस्टमेंट पंड, क्रेश्टा पंड and APMS इंवेस्टमेंट पंड ये तीन कंपनी ने टोटल 43,500 करोर के शेर्स आधानी गुरूप के बाई किये थे, उसमें आधानी एंटर्प्राइजेस, आधानी ग्रीन एनर्जी, आधानी ट्रांस्मिशन, आधानी टोटल ग्राइस इनके अकॉंट्स प्रीज किये गया है, प्रीज का मतलब है अभी एक इंवेस्टर्स अभी अपने सेर्स को बेच नहीं पाएंगे, जब तक यहां पर इंवेस्टमेंट जो इंवेस्टिकेशन कंप्लीट नहीं होता, तो यहां से इसका प्राब्लेम क्या हुआ है, फोरें इंवेस्टर्स अकॉंट उपन करते हैं, तो उसका कंप्लाइंस देखा जाता है, और यहां पर जो कंप्लाइंस के कुछ वाइलेशन यह तीन कंपनी में देखे गया है, जब इंवेस्टिकेशन जो डाकुमेंटेशन डिस्क्लोज करते हैं, जब उसमें सबसे पहली बात है कि इनके डाकुमेंटेशन में डिगुलिटी वाइलेशन देखा गया है, उसमें सबसे पहले बात तीनों कंपनीज का एड्रेस से में, तीनों कंपनीज का रिजिस्टर एड्रेस से में, तीनों कंपनीज एकी सीटी में हैं, तो और कंपनीज रिजिस्टर हैं, पोर्ट लु इंटर्प्राइजस में 6.82% का होल्डिंग है टोटल मिलाके उसके बाद आदानी ट्रांस्मिशन में 8.03% का है और आदानी टोटल ग्यास की बात की जाए तो 5.9% का है और आदानी ग्रीन एनर्जी की बात की जाए तो 3.58% की है तो ये जब एनेजडेयल का एक्षन आए तभ है यहाँ पर इसका जो आदानी ग्रूप के सेर्स में गिरा ओट रही दोस्तों तो अब यहाँ पर इन्वेस्टर्स को क्या करना चाहिए ए तो दोस्तों यहाँ पर रिपारी हुई यह बडा ग्रूप है छोटा ग्रूप नहीं और प्राइसस आप देखते हैं बहुत जबर आधानी इंटरप्राइस का सेड़ में मुम मेंंट हाया दोस्तों और उसके बात बात की जाए आधानी ट्रांसमिशन कि तो उसमें लग भग छह 110 के आसके शॉत पास की मुमेंट में 147 परसंट के असपास और आदानी पावर में 295 परसंट के असपास तो यह बहुत जबदस्ट राइच है तो इसमें आप सेर्स प्राइस मैनिपुलेशन का सस्पेक्ट है और यहां से भी इंवेस्टिकेशन करेगा ऐसा नहीं जा रहा है दुस्तो तो यहां पे आपको थो हुआ दूसरी बात की जाए तो जैसा सेर्स का मैंनिपलेशन होता है तो वहां पे आपको हमेशा साउदानी को बरतना है तो यहां पे आप देख सकते आदानी को युके एंटरपाइजेस को जाय में इतना ना है तो नहीं तो तोल किया समी राईज हुआ है अला की आदानी अधनी गरीन एनरजी उसमें उतना राइव नहीं और कापी पहले से स्टेडिली मोमेंट में हैं तो आदानी गरीन एनरजी यहापे तोड़ा सा एक्सिप्शन लगता है लेकिन बाकी शेयस में तोड़ा सा अधनी बरतना जरुरी उलता है तो आप सोच समझ के दोस्तो इस आपनीज के उपर निवेशित रहना है नहीं रहना है उसको देखिए लेकिन यहाँ पर पैनिक स्टेलिंग मत कीजिये दोस्तों क्योंकि यह इन्वेस्टिकेशन चलेगा भी जो प्रोग हुआ है यह मामला कापी लंबा चलेगा तो यहाँ पर आदानी गूप के शेयस ने जो वेल्ड बना के दी है तो उसका वेल्ड का सबसे ज़्यादा वेल्डियस जो है आदानी गूप के जो चेर्मन है मिस्टर गौतम आदानी वही रहे है दोस्तों तो उनको लगग 9.7.6 बिलियन डालर का एकी दिन में उनका घटा हुआ है तो यह सेकंड लार्जस्ट जबर्दस्ट गिरावट के बाद उनका कापी वेल्ड कम हुआ है तो यहां पर ऐसे कंडिशिंस में आपको सोच समझ के निवेशित रहना है नहीं रहना है उसकुत पर डिसीजन डून दीजिए दूस्तों शेर मार्केट है यहां पर कापी आपोर्चुनिटी आती रहती है तो आप साउधानी से अगर चाहें तो अभी शेर से जिट ले सकते हैं बट जब भी पैनिक सिलिंग आते हैं उस टाइम में नहीं लेना दूस्तों यह स्टेबल होता है प्राइस जन्रली पैनिक सिलिंग आने का बद वापिस से सेर्स रिबाउंड होते हैं और यहां पर नि के तरफ से एक ऑफिशन अनॉस्मेंट आया और उनने उस न्यूज को ही फाल्स बताया दूस्तों यह मामला इस न्यूज को फाल्स बताया इसलिए सभी सेर्स में वापिस से मुवमेंट आई जैसा अधानिक रिन वापिस से पॉजिटिव टेरिटरी में आ गया है और बाग समय लगा तो इन गुरूप के सेर्स में अभी आपको साउधानी बरतना जरूरी है दूस्तों इसी के साथ मैं इस वीडियो को इस समाप्त करता दूस्तों वीडियो अगर अच्छा लगा तो लाइक ज़रू किजे कॉमेंट सेक्शन में लिखिए और धन्यवाद जोस्तों तेरो मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ